नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Lower PCS Mains 2019 के लिए Science Biology के क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर रहे थे। आज ये मॉक टेस्ट टू है। अगर आपने पहला वाला मॉक टेस्ट दे, नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए। इस सीरीज में हम लोग जीव विज्ञान के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का पूरी व्याख्या के साथ हल देख रहे हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, which of the following pairs of vectors and disease, यानी वाहक और उनसे होने वाले जो रोग हैं वो करेक्टली मैच्ड हैं या नहीं हैं। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। सबसे पहले है एनाफ्लीज। एनाफ्लीज जो है क्या मलेरिया कॉज करता है? बिल्कुल सही आंसर है। एडीज़ एजिप्टियाई ये क्या है? इससे चिकनगुनिया होता है, ये चिकनगुनिया का वाहक है, ये भी सही दिया हुआ है। सी सी फ्लाई, क्या ये फाइलिर फाइलेरियासिस या फाइलेरिया डिजीज़ कॉज करता है? तो ये गलत है। और खटमल के द्वारा जो है स्लीपिंग सिकनेस या निद्रा रोग नहीं होता है। तो इस तरह से केवल एक और दो यानी बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। एनाफ्लीज से मलेरिया होता है, ये तो हमने देख लिया। साथ में एडीज़ एजिप्टी से जो है चिकनगुनिया होता है। एनाफ्लीज जो है ग्रामीण क्षेत्रों में फाइलेरिया कॉज करता है, जो फाइलेरिया का वाहक है वो उसके द्वारा जो है ट्रांसमिट होता है। और सी सी फ्लाई इससे जो है क्या होता है, निद्रा रोग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए हैं और उसमें से आपको देखना है कि कौन-कौन से ऑप्शंस या कौन-कौन से स्टेटमेंट्स जो है यहाँ पर सही हैं। तो पहला है कि सभी इकाइनोडर्मेट्स आर नॉट मैरीन, यानी सभी जो इकाइनोडर्मेट्स होते हैं वो समुद्री नहीं होते हैं। दूसरा ऑप्शंस है स्पंज जो है अनन्य रूप से यानी बिल्कुल जो है ये मैरीन ही होते हैं, समुद्री ही होते हैं। Insect are found in all kinds of habitat, जो इंसेक्ट होते हैं वो सभी प्रकार के जो है आवासों में पाए जाते हैं, यानी हर जगह पाए जाते हैं। और जो नर वानर होते हैं जिनको हम प्राइमेट्स कहते हैं, आर आर्बोरियल या वृक्षवासी होते हैं, वृक्ष पर निवास करते हैं। अब इनमें से हमको देखना है कि कौन कौन से सही हैं। तो इसका क्या उत्तर सही होना चाहिए? इसमें जो है तीन और चार हमारा सही होगा। कीट सभी प्रकार के आवासों में पाए जाते हैं और कई नर वानर गण या जिनको हम प्राइमेट्स कहते हैं ये वृक्षवासी होते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ हमारा करेक्ट है। चलिए इस प्रश्न का जो है एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इकाइनोडर्मेटा जो संघ है इसके अंतर्गत जितने भी जातियां हैं वो सभी समुद्री होती हैं और संघ पोरीफेरा के सदस्यों को क्या कहते हैं, स्पंज कहते हैं। ये जलीय अधिकांश समुद्री पत्थरों, शिलाओं और अन्य जंतुओं के खोलों पर, लकड़ी के टुकड़ों पर चिपके हुए निर्जीव सी अपवृद्धियों यानी आउटग्रोथ्स के रूप में होते हैं और ये अनन्य रूप से समुद्री नहीं होते हैं। कीट जो होते हैं इंसेक्ट भूमि पर, हवा में, जल में, सभी प्रकार के हैबिटेट्स में या आवासों में पाए जाते हैं।
नर वानर गण यानी प्राइमेट्स के कई सदस्य जो है वृक्षवासी या आर्बोरियल होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर दो लिस्ट दी हुई है, एक में मॉलिक्यूल्स दिए हुए हैं, दूसरे में उससे क्या प्रोडक्ट जो है पाचन के उत्पाद बनते हैं, इसको हमको सुमेलित करना है। तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं प्रोटीन। तो प्रोटीन से क्या बनता है? प्रोटीन का जब डाइजेशन होता है तो लास्ट में क्या बनता है? अमीनो एसिड्स बनते हैं। उसके बाद हमारा बी ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट से क्या बनता है? मोनोसेक्राइड बनता है। न्यूक्लिक एसिड से जो है नाइट्रोजनस बेसेज और पेंटोज शुगर या पेंटोज शर्करा प्राप्त होती है और लिपिड से जो है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल बनता है फाइनल प्रोडक्ट। तो इस तरह से हमारा डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। एक बार फिर से इसको देख लीजिए, प्रोटीन से अमीनो एसिड्स, कार्बोहाइड्रेट से मोनोसेक्राइड्स, न्यूक्लिक एसिड से नाइट्रोजनस बेस और पेंटेज शुगर और लिपिड से जो है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल बनता है। अगला प्रश्न देखते हैं, हृदय संबंधी समस्याओं के निवारण हेतु किसी सामान्य स्वस्थ व्यक्ति के रक्त में क्या होना चाहिए? इनमें से क्या-क्या होना चाहिए? कोलेस्ट्रॉल का निम्न स्तर होना चाहिए, ये हमेशा हम लोग पढ़ते रहते हैं कि कोलेस्ट्रॉल जो है उसका एक लो लेवल होना चाहिए। एचडीएल यानी हाई डेंसिटी लिपिड जो है इसका स्तर जो है कैसा होना चाहिए? उच्च होना चाहिए, ये भी सही है। उच्च वीएलडीएल स्तर होना चाहिए, ये जो कि गलत है। और उच्च एलडीएल यानी लो डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल जो है हाई नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से हमारा उत्तर कौन सा सही हो गया? केवल एक और दो जो है यहाँ पर सही है। कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक होने पर यह रुधिर वाहिनियों यानी ब्लड वेसल्स के भीतरी स्तरों पर एकत्रित होकर ठोस परत या प्लैक बना लेती है, जिससे आगे चलकर दिल का दौरा या जिसको हार्ट स्ट्रोक कहते हैं पड़ने की संभावना रहती है। इस दशा को एथेरोस्क्लेरोसिस भी कहते हैं। ये याद रखिएगा, टर्म महत्वपूर्ण है, कभी सीधे सीधे एथेरोस्क्लेरोसिस के बारे में पूछा जा सकता है। और इससे जो है क्या होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, जो अंततः हृदय रोग व हृदयघात यानी स्ट्रोक के अतिरिक्त मस्तिष्क, किडनी व अन्य अंगों में भी गंभीर रोग का कारण बनता है। इन पपड़ियों के कारण ब्लड वेसल्स में जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बाधित हो जाता है और लघु घनत्व लाइपोप्रोटीन यानी एलडीएल जो है ये ब्लड में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाता है और जो एचडीएल होता है वो इसको घटाने का काम करता है। इसीलिए जो है विकल्प ए जो है इसका सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, जो उसमें चार स्टेटमेंट्स दिए हैं वो भी किसके बारे में, डीएनए के बारे में। तो इसमें कौन-कौन सा सही है उसको हमको जो है यहाँ से इसका चयन करना है। एक एक करके हम इसका परीक्षण करते हैं। DNA is the hereditary material for all living organisms, यानी डीएनए जो है सभी जीवधारियों में अनुवांशिक पदार्थ के रूप में पाया जाता है। क्या ऐसा जरूरी है? ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट हो गया।
All segments of DNA code for synthesis of protein, DNA के सभी खंड जो है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए कोडिंग करते हैं, ये भी बिल्कुल आवश्यक नहीं है कि ऐसा हो। Nuclear DNA is double helical with two nucleotide chain which run anti parallel, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इसके बाद DNA is also found in mitochondria, तो माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए पाया जाता है, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इस तरह से हमारा बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। इसके बारे में थोड़ा सा और जानते हैं। केंद्रक अर्थात नाभिक या न्यूक्लियस के अतिरिक्त माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में भी डीएनए पाया जाता है। नाभिकीय डीएनए जिसको हम न्यूक्लियस न्यूक्लियर डीएनए कहते हैं, ये एंटी पैरेलल चलने वाले दो न्यूक्लियोटाइड्स चेन्स का से जो है डबल हेलिकल फॉर्मेट में होता है। सभी जीवित जीवों का अनुवांशिक पदार्थ डीएनए अथवा आरएनए होता है। आरएनए जो है कुछ वायरसेज में पाया जाता है। डीएनए के अधिकांश भाग प्रोटीन के संश्लेषण को कोडित नहीं करते हैं, इसी और जो भाग जो है कोडिंग नहीं करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, उनको नॉन कोडिंग डीएनए कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, among the given nutrients milk is a poor source of, यानी मिल्क से जो है हमको सबसे कम इनमें से क्या प्राप्त होता है, यानी दूध जो है उससे सबसे कम जो है इनमें से कौन सा न्यूट्रिएंट हमको प्राप्त होता है। तो दूध में कैल्शियम होता है ठीक ठाक अमाउंट में, प्रोटीन भी होता है और कार्बोहाइड्रेट भी होता है, लेकिन विटामिन सी जो है दूध में नहीं होता है या बहुत ही कम मात्रा में, जिसको हम नेग्लिजिबल अमाउंट कहते हैं, उसमें पाया जाता है। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। प्रति 100 ग्राम दूध की मात्रा में कैल्शियम लगभग 113 मिलीग्राम, प्रोटीन लगभग 3.2 ग्राम, कार्बोहाइड्रेट लगभग 5.3 ग्राम होता है, जबकि विटामिन सी जो है नगण्य होता है, इसलिए डी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, which of the one of the following is not a mammal, इसमें से कौन एक स्तनधारी नहीं है। तो ये सभी समुद्री जीव हैं, आप जानते हैं, तो इनमें से कौन सा एक स्तनधारी नहीं है ये हमको बताना है। तो डॉल्फिन स्तनधारी होती है, सील भी स्तनधारी होती है और वेल ये भी एक मैमल होता है, लेकिन शार्क जो है ये क्या है, ये एक स्तनधारी नहीं है। शार्क क्या होती है, बेसिकली शार्क जो है एक मछली होती है। शार्क एक समुद्री कार्टिलेजिनस फिश है, ये स्तनधारी नहीं है, जबकि तीनों अन्य विकल्प जो है मैमल्स की श्रेणी में आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कोशिकांगों में से कौन सा एक अर्धपारगम्य यानी सेमी परमिएबल ऑर्गेनेल है।
सेमी परमेबल का मतलब आप जानते हैं जो कुछ पदार्थों को आर पार आने देने में मदद करता है। तो इसमें से हम ऑप्शंस पे ध्यान देते हैं, cell membrane, plasma membrane, cell wall और न्यूक्लियस। तो इसमें से क्लियर कट है कि सेल वाल और न्यूक्लियस ये जो है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन्स नहीं होती हैं। अगर हम सेल मेम्ब्रेन की बात करें तो सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये दोनों ही सेमी परमिएबल होता है नेचर में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ए और बी, यहाँ पर दोनों ही जो है ऑप्शन हमारे ठीक हैं। तो प्लाज्मा झिल्ली या कोशिका झिल्ली यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल मेम्ब्रेन जो है सेमी परमिएबल झिल्लियाँ होती हैं जो प्रत्येक सजीव कोशिका के जीवद्रव्य को घेर कर रखती हैं। इसका निर्माण तीन लेयर्स में होता है। इसमें बाहरी एवं भीतरी परतें प्रोटीन द्वारा बनी होती हैं और मध्य वाली जो परत होती है इसका निर्माण लिपिड या वसा के द्वारा होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक पशु स्तनधारी है, यानी इनमें से कौन एक मैमल है? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, घड़ियाल, प्लैटिपस और हॉर्नबिल। तो ये प्रश्न जो है आपने निश्चित रूप से पढ़ा होगा क्योंकि ये अपवाद स्वरूप भी एग्जाम्पल दिया जाता है मैमल का। तो इसमें से जो प्लैटिपस है ये एक अपवाद है, ये जो है एक अंडा देने वाला स्तनधारी, जिसके बारे में आपने पहले पढ़ा होगा। तो ये स्तनधारी ही है, लेकिन इसकी एक और विशेषता है कि ये एक अंडा देने वाला यानी एग लेइंग मैमल है, जो कि मोनोट्रीमेटा ऑर्डर का एक सदस्य है। ये प्रोटोथीरिया सब क्लास में आता है और ये प्रायः ऑस्ट्रेलिया तथा न्यू गिनी में पाए जाते हैं। इनमें शिशु का जन्म अंडे से होता है, जो कि स्तनधारी का एक लक्षण नहीं है। इनमें टीट्स का अभाव होता है, इनमें दुग्ध ग्रंथियाँ श्वेत ग्रंथियों से ही व्युत्पन्न होती हैं यानी डिराइव होती हैं और प्रजनन काल के दौरान मादा के उदर के पास एक विशेष प्रकार की अस्थायी थैली विकसित हो जाती है, जिसमें जिनसे शिशु जो है दुग्धपान करता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित शाकों में से कौन सा एक वन्य पत्ता गोभी से प्राप्त नहीं किया जाता है? तो बहुत सारे जो है वेजिटेबल्स दी हैं, जिसमें से एक आपको बताना है जो कि कैबेज या पत्ता गोभी से नहीं प्राप्त होता है। तो इसका सही उत्तर क्या है? लेट्यूस। लेट्यूस जो है पत्ता गोभी से नहीं प्राप्त होता है। जो वन्य पत्ता गोभी होती है जिसको हम वाइल्ड कैबेज कहते हैं, विभिन्न प्रकार के सब्जियों की एक सामान्य जाति है। इसका वानस्पतिक नाम ब्रैसिका ओलेरेसिया है और ये ब्रैसिकेसी फैमिली का एक मेंबर है। इसके अंतर्गत क्या-क्या आता है? ब्रोकली आता है, केल आता है, कोहलरबी आता है, जबकि लेट्यूस जो है एस्टेरेसी फैमिली का जो है सदस्य है और इसे वन्य पत्ता गोभी से प्राप्त नहीं किया जा सकता है।
अगला प्रश्न देखते हैं, कैक्टस के बारे में दो कथन दिए हुए हैं आपको। तो कैक्टस के बारे में आपके इन दोनों कथनों पर विचार करके इसमें से कौन-कौन से कथन सही हैं ये बताना है। तो इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो रिड्यूस होके क्या बन जाती हैं, कंटक या कांटे बन जाते हैं। तो बिल्कुल सही है, क्योंकि एक मरुस्थली है और वहाँ पर जो है इसमें विशेष प्रकार का जो है एडॉप्शन हो जाता है। दूसरा जो है हमारा स्टेटमेंट है the stem does the photosynthesis, यानी इसका जो तना होता है वो प्रकाश संश्लेषण करता है, क्योंकि पत्तियाँ पहले ही स्पाइन में मॉडिफाई हो चुकी हैं तो तने, तना जो हरा होता है वो प्रकाश संश्लेषण करता है, यानी एक और दो दोनों ही ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट हैं। तो सी जो है हमारा यहाँ पर ऑप्शंस में से सही है। कैक्टस की पत्तियाँ मॉडिफाई होकर जो है कांटों में बदल जाती हैं, जिससे इनमें शुष्क वातावरण के प्रति अनुकूलता विकसित होती है। पत्तियों की अनुपस्थिति में इसका जो तना होता है, स्टेम होता है, वो फोटोसिंथेसिस करता है। अगला प्रश्न देखेंगे, एक घोड़ा और एक गधा जनन के द्वारा खच्चर पैदा करते हैं। खच्चर को हम लोग क्या कहते हैं इंग्लिश में, म्यूल कहते हैं, जो कि हॉर्स और डंकी के ब्रीड से आपस में जो ब्रीडिंग होती है हॉर्स और डंकी की, तो उससे क्या बनता है, म्यूल बनता है। और एक अनुर्वर यानी एक स्टेराइल है पशु है ये। घोड़े और गधे की निम्नलिखित में से कौन सी भिन्नता के कारण ये स्टेरिलिटी होती है, यानी उनमें कौन सी ऐसी भिन्नता पाई जाती है जिसके कारण जो है जो म्यूल होता है वो स्टेराइल होता है या इनफर्टाइल होता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, इसका सी ऑप्शन जो है करेक्ट है। उसमें क्योंकि दोनों की स्पीसीज अलग हैं, जातिगत जो है इनमें भिन्नता पाई जाती है। तो खच्चर प्रायः नर गधा और मादा घोड़े के मध्य जनन के द्वारा पैदा होते हैं। गधे और घोड़े की जाति में भिन्नता होने के कारण इनसे उत्पन्न खच्चरों में अनुर्वरता या इनफर्टिलिटी पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, the major combustible component of gobar या काउ डंग गैस is. गोबर गैस का जो है सबसे प्रमुख घटक, जो दाह्य घटक होता है जिसका दहन होता है, वो कौन सा है इनमें से? मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन या प्रोपेन। इनमें चार ऑप्शंस में से आपको सही ऑप्शन चुनना है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, मीथेन। ए ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट है। गोबर गैस को बायोगैस भी कहा जाता है। इसके प्रमुख दाह्य घटक या कंबस्टिबल कंपोनेंट मीथेन है, जिसकी मात्रा लगभग 50 से 75% तक इसमें होती है। गोबर गैस ग्रामीण इलाकों में ईंधन के रूप में भोजन पकाने तथा प्रकाश की व्यवस्था करने में उपयोगी होता है।
अगला प्रश्न देखते हैं, हल्दी के किस भाग से हल्दी पाउडर हम प्राप्त करते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सुखाया हुआ प्रकंद यानी राइजोम, सुखाया हुआ रूट या ड्राइड रूट, सुखाया हुआ फल जिसको ड्राइड फ्रूट कहेंगे इंग्लिश में, या सीड। इन चारों ऑप्शंस में आपको तय करना है कि जो हल्दी होती है जिसको हम खाने में यूज़ करते हैं तो वो पाउडर कहाँ से प्राप्त होता है, यानी हल्दी के पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? ड्राइड राइजोम। जो उसका राइजोम है, जो उसका भूमिगत जो है तने का मॉडिफिकेशन होता है, सुखाया हुआ प्रकंद, उसी से पीस कर जो है हल्दी प्राप्त की जाती है। हल्दी जिंजीबरेसी फैमिली का एक पौधा है, इसका जो है बॉटनिकल नेम कुरकुमा लौंगा है और इसका जो प्रकंद होता है, राइजोम होता है, ये रूपांतरित भूमिगत तना होता है जिसे सुखाकर तथा पीसकर हल्दी पाउडर हम प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये प्रश्न थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको ध्यान से हम पढ़ते हैं तो समझ में आएगा। इसमें ब्रीडिंग के बारे में उसकी परिभाषाएं दी हैं कि किस तरह की ब्रीडिंग में क्या होता है। इनब्रीडिंग या अंतः प्रजनन क्या होता है? एक ही नस्ल की एक दो पीढ़ियों के लिए अधिक निकट संबंधित जंतुओं का संगम क्या इनब्रीडिंग कहलाता है? तो ये उत्तर जो है, ये स्टेटमेंट सरासर गलत है। बहिःप्रजनन या आउटब्रीडिंग क्या होता है? एक ही नस्ल के बिना किसी सामान्य पूर्वज के चार छः पीढ़ियों के लिए असंबंधित जनुओं जन, जंतुओं का प्रजनन बहिःप्रजनन कहलाता है। ये भी उत्तर यहाँ पर गलत दिया, तो ए बी दोनों ही गलत हैं। सी देख लेते हैं, जिसको हम क्रॉस ब्रीडिंग कहते हैं। एक नर के एक नस्ल के ही श्रेष्ठ नर और दूसरी नस्ल के श्रेष्ठ मादाओं के बीच संगम, ये जो है क्रॉस ब्रीडिंग कहलाता है। और आउट क्रॉसिंग जिसको बहिसंकरण कहते हैं, तो संतति को इसमें जो है बहिसंकर या आउट क्रॉस कहते हैं, तो डी ऑप्शन भी सही है। तो इस तरह से इस प्रश्न में एक और दो यानी ए और बी दोनों ही जो है गलत हैं। एक ही नस्ल की चार छः पीढ़ियों के लिए अधिक निकट संबंधित जंतुओं का संगम या मेटिंग अंतः प्रजनन या इनब्रीडिंग कहलाता है। जबकि हमारे स्टेटमेंट में क्या दिया था कि एक दो पीढ़ी, इसमें एक ही नस्ल के श्रेष्ठ नरों व मादाओं के संगम के फलस्वरूप जो होमोजाइगस गुण उत्पन्न होते हैं, अतः अंतः प्रजनन शुद्ध नस्ल की प्राप्ति में सहायक होती है। फिर वहीं पर बात करते हैं बहिःप्रजनन या आउटब्रीडिंग की, तो इस प्रक्रिया के अंतर्गत एक ही नस्ल के या भिन्न नस्ल के चार छः पीढ़ियों तक बिना किसी सामान्य पूर्वज के असंबंधित जंतुओं के मध्य में प्रजनन होता है, इसलिए विकल्प ए और दो दोनों ही गलत थे। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक जानवर सबसे बड़े बच्चे को जन्म देता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, हाथी, ब्लू व्हेल, गैंडा या दरियाई घोड़ा, यानी एलिफेंट, राइनोसोरस, ब्लू व्हेल या हिप्पोपोटामस। तो चारों ही बड़े जानवर हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो है इसमें बच्चे को कौन जन्म देता है ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सी ऑप्शन सही होगा, ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल संसार का सबसे बड़ा जंतु है जिसकी लंबाई 100 फीट तथा वजन जो है 180 टन तक होता है। ये जंतु संसार में अन्य जंतुओं की तुलना में सबसे बड़े बच्चे को जन्म देती है, जिसकी लंबाई लगभग 25 फीट तथा वजन लगभग 3 टन तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following plants, यानी नीचे दिए गए प्लांट्स में किसको एक लिविंग फॉसिल या जीवित जीवाश्म के रूप में जाना जाता है? तो इसमें चार ऑप्शन आपके सामने हैं, इफेड्रा, साइकस, गिंगो या एडी एंटम। तो एडिएंटम, जिंगो, साइकस, इफेड्रा, इन चार में से आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा? सी ऑप्शन सही होगा। गिंगो जो है इसको ही जो है लिविंग फॉसिल या जीवित जीवाश्म कहा जाता है। अब जीवित जीवाश्म जो टर्म है इसका क्या मतलब होता है? तो जीवित जीवाश्म उन जीवित जातियों को कहते हैं जिनकी उत्पत्ति लाखों करोड़ों वर्ष पूर्व हुई थी और तब से आज तक उनमें कोई भी परिवर्तन, जिसको हम जो है जैव विकास कहते हैं, नहीं हुआ। मतलब जैसी वो शुरुआत में उत्पन्न हुई थी आज तक वैसी ही हैं। जिंगो बाइलोबा एक ऐसा ही पौधा है जो ट्राइसिड ट्राइसिक पीरियड में उत्पन्न हुआ था और आज भी जीवित तथा अपरिवर्तित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हॉपकिन इंस्टीट्यूट मुंबई किसके उत्पादन के संदर्भ में अपने कार्य के लिए जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? प्लेग का टीका, टिटनेस का टीका या पोलियो का टीका या लेप्रोसी का टीका, इनमें से आपको सही उत्तर चुनना है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? प्लेग वैक्सीन या प्लेग टीका। प्लेग टीका के लिए इसको जाना जाता है। हॉफकिन इंस्टीट्यूट मुंबई की स्थापना 1899 में हुई थी। इसका यह नाम प्लेग टीका के खोजकर्ता डॉक्टर डब्ल्यू एम हॉपकिन के नाम पर रखा गया था। डॉक्टर हॉफकिन ने अपने द्वारा विकसित प्लेग टीका की क्षमता व इससे सुरक्षा की जांच हेतु क्लिनिकल ट्रायल जो है खुद पर किए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, फ्लेमिंगो जैसे पक्षी एक टांग पर खड़े रह सकते हैं।
निम्नलिखित कथनों में से कौन सा इस संबंध में सही है? तो फ्लेमिंगो के बारे में ही इसमें बात हो रही है। एक टांग पर खड़े रहने से फ्लेमिंगो अपने शरीर के ताप और ऊर्जा को संरक्षित रख सकते हैं, क्योंकि वे काफ़ी बड़े सतही क्षेत्र को कम करके ताप की क्षति को रोक सकते हैं। क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट क्या है? एक टांग पर खड़े रहने से एक फ्लेमिंगो अनुरंजन प्रदर्शन करता है, जो कि प्रजनन से पूर्व किया जाने वाला एक कृत्य है। तो दूसरा जो स्टेटमेंट इसमें गलत है, यानी ए ऑप्शन इसमें केवल सही है। थोड़ा सा और इसके बारे में जानते हैं। ठंडे मौसम में फ्लेमिंगो जैसे पक्षी एक टांग पर खड़े रहकर काफ़ी बड़े सतही क्षेत्र को कम करके ताप व ऊर्जा को संरक्षित करते हैं, जबकि गर्म मौसम में वे प्रायः दोनों टांग पर खड़े रहते हैं। उनका एक टांग पर खड़े होने का व्यवहार अनुरंजन या कोर्टशिप या प्रजनन से संबंधित नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, चलिए। Which one among the following substance is never excreted out through urine under normal circumstances in an healthy individual, यानी एक स्वस्थ मनुष्य में जो उसका यूरिन होता है उसमें से कौन सा एक पदार्थ, जो चार ऑप्शन आपके दिए हैं, सामान्यतः जो है उसके यूरिन में नहीं मिलता है या नहीं उसके साथ निकलता है। यानी जब कभी वो बीमार होगा किसी भी जो है समस्या से, तभी जो है वो सिक्रीट होगा। तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा देखते हैं। यूरिया तो निकलता है, सोडियम भी निकलता है, पोटेशियम भी निकलता है, लेकिन जो एमिनो एसिड्स होते हैं इसका सिक्रीशन यूरिन के साथ एक हेल्दी मनुष्य में, एक स्वस्थ व्यक्ति में नहीं होना चाहिए। सामान्य स्थितियों में किसी स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में से एमिनो अम्ल उत्सर्जित नहीं होते हैं। एमिनो एसिड प्रोटीन की मोनोमर्स होते हैं और मूत्र में इनकी उपस्थिति प्रोटीन्यूरिया नामक बीमारी को जन्म देती है। मूत्र में सामान्यतः पंचानवे परसेंट जल होता है, दो परसेंट जो है अनावश्यक लवणों के आयन जिसमें सोडियम, कैल्शियम इत्यादि होते हैं, 2.6 परसेंट यूरिया होता है और 0.3 परसेंट क्रिएटिनिन होता है तथा अति सूक्ष्म मात्रा में यूरिक एसिड और अन्य अनावश्यक और अपशिष्ट यानी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स होते हैं। तो दोस्तों आज के इस सेगमेंट में इतना ही। आज हमने 20 प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है। अगली सीरीज में फिर इसी तरह के हम 20 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार। दोस्तों अगर आप लोअर पीसीएस मुख्य परीक्षा 2019 देने जा रहे हैं तो आप हमारे संस्थान के द्वारा डिजाइन किए गए इस Crash Course से जुड़ सकते हैं, जो कि आपको टेस्ट सीरीज, वीडियो लेक्चर्स और नोट्स के माध्यम से इस परीक्षा की संपूर्ण पाठ्यक्रम की तैयारी करवाएगा।
इस Crash Course के दो मुख्य भाग हैं। पहला टेस्ट सीरीज है। टेस्ट सीरीज में जो है आप ग्यारह फुल टेस्ट जो पूरे सिलेबस पर आधारित है मिलेंगे आपको और पांच करंट अफेयर्स के अतिरिक्त टेस्ट मिलेंगे। जितने भी टेस्ट आपको मिलेंगे उनकी व्याख्यात्मक हल सहित आपको पीडीएफ मिलेगी। ये टेस्ट ऑनलाइन आप हमारे ऐप पर या वेबसाइट पर किसी भी प्रकार से दे सकते हैं। व्याख्यात्मक हल वाली पीडीएफ में प्रश्न उत्तर के फॉर्मेट में आपको संपूर्ण नोट्स प्रोवाइड किया जाता है। किस तरह का ये नोट्स है आप देख सकते हैं। तो ये आपके सामने जो है UP triple S C lower PCS mains exam के लिए जो हमने टेस्ट सीरीज़ तैयार की है उसका Demo पीडीएफ यानी टेस्ट वन खुला हुआ है। और आप देख सकते हैं कि इस सेगमेंट में जो भी क्वेश्चन हमने सेलेक्ट किए हैं उसका पहले हमने उत्तर दिया है, उसकी व्याख्या लिखी है और व्याख्या से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उसको संपूर्णता के साथ जो है नोट्स के फॉर्म में वहाँ पर आपको दे दिया गया। तो मात्र ये टेस्ट सीरीज नहीं है, ये अपने आप में संपूर्ण नोट्स है। आप देख सकते हैं इसी प्रकार जो है सभी प्रश्नों की आपको व्याख्या मिलेगी। जितना ज़रूरी डिटेल है जिस प्रश्न के बारे में सब कुछ जो है उसमें आपको देखने को मिलेगा, जिससे अगर इस टॉपिक से कोई भी रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है तो आपको जो है उस प्रश्न को सॉल्व करने में कोई दिक्कत ना हो। तो आप सबसे पहले Free Demo Test पीडीएफ को प्राप्त कीजिए। उसके लिए आपको Lower Mains लिखकर इस नंबर पर भेजना है या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में जो है आपका उसका लिंक दिया हुआ है, आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप संतुष्ट हैं, आपको लगता है आपके एग्ज़ाम में ये डिस्क्रिप्टिव टेस्ट सीरीज सहायक होगी, तो आप निश्चित रूप से हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Video lecture Crash Course में आपको तीन सेगमेंट मिलते हैं, सामान्य हिंदी, मैथ्स और रीजनिंग। सामान्य हिंदी में आपको पूरे सिलेबस पर आधारित वीडियोस के साथ में पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे और इन वीडियो लेक्चर्स का भी Demo उपलब्ध है। Demo देखने के लिए आप हमारा DECODEEXAM का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसमें लॉगिन करके वीडियो सेक्शन में जाकर सभी सभी सेगमेंट्स के एक एक वीडियो आप जो है एडमिशन लेने से पूर्व Demo के तौर पर देख सकते हैं। अगर आपको लगे कि हमारे शिक्षक अच्छा पढ़ाते हैं, आपके अनुरूप पढ़ाते हैं, तो आप जो है निश्चित रूप से इस Crash Course प्रोग्राम में जुड़ सकते हैं। और, और सामान्य हिंदी, मैथ और रीजनिंग इन वीडियो लेक्चर्स को आप अलग-अलग भी ले सकते हैं, एक साथ भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। वीडियो लेक्चर्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर सीधे कॉल करके या Lower Mains लिख के भेज सकते हैं। इसके अलावा अगर आप केवल सामान्य हिंदी का संपूर्ण नोट्स लेना चाहते हैं तो वो ई बुक के फॉर्म में पीडीएफ में अवेलेबल है। उसके लिए आप लोअर हिंदी पीडीएफ बुक लिखकर इस नंबर पर भेज दीजिए। इसमें मुख्य परीक्षा के अनुरूप सामान्य हिंदी के सभी चैप्टर्स को पाठ्यक्रम के अनुसार जो है शत प्रतिशत कवर किया गया है, पूरा नोट्स दिया जाएगा। ये आप देख सकते हैं तीन सौ से अधिक पन्ने की ये पीडीएफ है, जिसमें आपको जो है सारे चैप्टर्स जो है क्रमबद्ध तरीके से जो आपके सिलेबस में है वो आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप सीधे हमारे सर्विस नंबर nine five zero six seven four two five four six पर कॉल करके बात कर सकते हैं।